अभी तक NOTIFICATION देख लिया होगा। अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट है तो मैं पूरे NOTIFICATION को डिटेल में यहां पर आप लोगों को बताने वाला हूं। बहुत ज्यादा लंबा वीडियो नहीं करूंगा, मेन मेन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें ही आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। अगर आप लोगों ने कॉम्बैट ENROLL नहीं किया तो कर लीजिएगा, बी सी वन जीरो कोड है और ये फ्री टेस्ट हर संडे सुबह दस बजे होता है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो चलते हैं दोस्तों कि सबसे पहले NOTIFICATION देखना कैसे है। तो आप लोगों को दोस्तों गूगल पर सर्च करना है एस बी आई करियर। देखिए जैसे ही आप लिखेंगे एस बी आई करियर तो ये एस बी आई करियर्स की वेबसाइट आप लोगों को दिख जाएगी। इसको ओपन आप लोगों को कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों इसको क्रॉस कर दीजिए। क्रॉस करने के बाद दोस्तों आप लोगों को ये ज्वाइन एसबीआई पर क्लिक करना है या फिर लेटेस्ट अनाउंसमेंट। लेटेस्ट अनाउंसमेंट मैं इसीलिए आप लोगों को नहीं बोल रहा हूं कि इस पर क्लिक करके जाओ, क्योंकि फ्यूचर में अगर आप देखना चाहो तो वहां पर अगर कोई दूसरी लेटेस्ट NOTIFICATION आ चुकी होगी अगर दो चार पांच, तो आपको एसबीआई क्लर्क का नहीं दिखेगा। इसलिए आप क्या कर सकते हो, आप ज्वाइन एसबीआई पर जाइए, करंट ओपनिंग्स पर जाइए और जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को थोड़ा सा नीचे यहां पर जाना है। ये पहला ही लिंक अभी दिख रहा है, पर क्या होता है धीरे धीरे और भी NOTIFICATION कुछ कुछ आते रहता है तो ये नीचे चले जाएगा। यहां से आपको सारी NOTIFICATION दिख जाएगी, ठीक है। तो इसमें हम यहां पर इसको ओपन कर लेते हैं, रिक्रूटमेंट ऑफ जूनियर एसोसिएट्स, ठीक है। तो इसको अगर आपको ओपन करना है तो ये डाउनलोड एडवर्टाइजमेंट, इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। ये पीडीएफ इसका ओपन हो चुका है। चलिए अब इसके बारे में देखते हैं यहां पर क्या-क्या चीजें दी हुई है। तो दोस्तों यहां पर हम लोगों को वैकेंसीज यहां पर अगर हम देखें तो यहां सारी की सारी वैकेंसीज आप लोगों को ये जो टोटल दिख रहा है ये आप देख सकते हैं। कैटेगरी वाइज देखना चाहें तो यहां पर कैटेगरी वाइज भी लिखा हुआ है। सो थोड़ा जूम, ये देखिए थोड़ा सा जूम मैंने कर दिया है ताकि आप लोग इसको वैकेंसीज को देख सके कौन से, अ, स्टेट में कितनी वैकेंसीज है। तो मैं थोड़ा इसको स्क्रॉल करते जाऊंगा दोस्तों, आप लोग फटाफट देखते जाइएगा। गुजरात में नौ सौ दो, कर्नाटका में चार सौ, अ, मध्य प्रदेश में अठहत्तर, छत्तीसगढ़ में एक सौ बीस, वेस्ट बंगाल में दो सौ तिहत्तर, ठीक है। और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जगहों का देख लेते हैं जहां ज्यादा वैकेंसीज है। उड़ीसा में पचहत्तर, हिमाचल प्रदेश में एक सौ अस्सी, पंजाब में दो सौ पचानवे, तमिलनाडु में चार सौ तिहत्तर और इसी प्रकार से दोस्तों आप लोग सारी वैकेंसीज यहां पर देख सकते हैं। मैं इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूं, यहां पर देख लीजिए पूरी वैकेंसीज जितनी भी हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई वैकेंसी की बात। टोटल अब यहां पर दिखा देता हूं दोस्तों, टोटल वैकेंसीज कितनी है। तो टोटल वैकेंसीज है चार हजार नौ सौ पंद्रह, अप्रॉक्स पांच हजार आप मान सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट बिहार भी है, अरे इंपॉर्टेंट तो सारे स्टेट्स हैं, हर जगह इंपॉर्टेंट है, पर जहां ज्यादा ज्यादा वैकेंसी आई है मैं उसकी बात कर रहा हूं, ठीक है। तो ये तो हो गया दोस्तों पूरा हमारा वैकेंसीज। अब देखिए वैकेंसी के अलावा यहां पर जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको हम देख लेते हैं कि कौन-कौन इस पेपर को दे सकता है। तो यहां पर हम सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देखते हैं और उसके बाद हम देखेंगे कि इसका सिलेबस सेम है या चेंज हो गया है, ठीक है। तो हम देखेंगे सिलेबस वही है या चेंज हो गया। जो नए लोग हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि इसकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी आज से या कल से, वैसे तो बहुत दिनों से ही चल रही है। तो एज लिमिट की अगर बात करें दोस्तों तो एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक एक अप्रैल 2021 तक अगर आप 20 साल से ऊपर या 28 साल से कम हैं, मतलब 28 तक, 20 से लेकर 28 साल तक आपकी अगर एज बन रही है 1 अप्रैल 2021 को, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर दोस्तों आप 1 अप्रैल तक डेट, ठीक है, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ था कि how to calculate your age, तो आप गूगल पर सर्च करोगे एज कैलकुलेटर, वहां पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे, एज एज ऑन आप ये वाली डेट डाल दोगे, आपको एग्जैक्ट डेट, आपका बर्थ जो है मतलब डेट जो है पता चल जाएगा कि आप इसमें एलिजिबल हो रहे हो कि नहीं, कितने ईयर के आप हो रहे हो। ठीक है, पूरा बाकायदा उसमें पूरा डेज वगैरह सब कुछ बता देता है, तो उससे आप चाहो तो देख सकते हो। वैसे बहुत सिंपल सी चीज है, कोई भी कैलकुलेट कर सकता है। तो यहां पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है एससी एसटी के लिए 5 साल का, मतलब कि 28 से 5 साल और बढ़ा लीजिए, 33 इयर्स तक एससी एसटी कैटेगरी में, ओबीसी में 3 साल ज्यादा, पीडब्ल्यूडी 10 साल, और बाकी ये सब आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आगे चलते हैं और इंपॉर्टेंट चीजें दोस्तों यहां पर क्या दिया हुआ है देख लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट है क्या, तो ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर नहीं है मेन, और देखते हैं आगे चलते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए। तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो प्री का एग्जामिनेशन है बिल्कुल पैटर्न आप लोगों का वही रखा गया है, 100 क्वेश्चन 100 नंबर के, English 30 number 30 question, numerical ability 35 question 35 number और रीजनिंग एबिलिटी 35 क्वेश्चन 35 नंबर 20-20 मिनट के। ठीक है, पूरे 100 नंबर का पेपर होगा 1 घंटे का। अब बात करते हैं दोस्तों मेंस की, तो मेंस का 2 घंटे 40 मिनट का ही पेपर है जैसा कि हमेशा रहता है। 35 मिनट का जीए मतलब जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस, इसके अलावा जनरल इंग्लिश 35 मिनट 40 मार्क्स 40 क्वेश्चन। और अगर आगे देखें तो आप लोग इसको देख लीजिए दोस्तों, मैं थोड़ा सा आप लोगों को ये दिखा देता हूं। ये देखिए, ये है मेंस का, ठीक है, तो 2 घंटे 40 मिनट का आप लोगों का पेपर होगा। और बाकी इसके बारे में तो डिटेल में हम बहुत बार बात कर ही चुके हैं दोस्तों। ठीक है, जो लोग नए हैं उन लोगों को हो सकता है कि फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे, इसलिए मैंने थोड़ा जूम कर दिया है, तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और देख लीजिए कि कौन कौन से आपके पेपर होते हैं। 4 सब्जेक्ट होंगे, ठीक है, एक ही पेपर है मेंस का और प्री का भी एक ही पेपर है। अब आगे चलते हैं दोस्तों, तो पे स्केल की बात करें दोस्तों, मैंने पे स्केल भी समझाया हुआ है बहुत पहले आप लोगों को, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको पता होगा। पे स्केल का मतलब क्या होता है दोस्तों, ये जो 17,900 आप लोगों को दिख रहा है, ये 17,900 आपका बेसिक पे होगा जब आप ज्वाइन करेंगे। ठीक है, 17,900 आपका बेसिक पे होगा जब आप ज्वाइन करेंगे, और 17,900 में जो आपके डीए वगैरह ये सब बन के जुड़ता है तो करीब 60% इसमें आप और बढ़ा लीजिए, 60 मिनिमम, मतलब एग्जैक्ट मैं नहीं बता रहा हूं, अप्रॉक्स 60% आप इसमें और बढ़ा लीजिए, तो 18,000 इसको अप्रॉक्स लेकर चलिए और उसका 60% आप इसमें और कैलकुलेट कर लीजिए, ऐड कर लीजिए, तो उतनी आपकी सैलरी लगभग बनेगी। ठीक है, अब यहां पर ये जो लिखा हुआ है ये सब का मतलब काफी लोग नहीं समझ पाते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, इसका मतलब ये है कि जब आप ज्वाइन कर रहे हो बैंक तब आपका बेस पे 17,900 है, जिसपे आपका 60 परसेंट डीए और वो सब चीजें जो भी होती है ऐड करके जो आपकी सैलरी बन रही है, ठीक है। हर साल आपको इंक्रीमेंट मिलता है, हर साल आपकी सैलरी बढ़ती है। तो अगले साल क्या होगा, जिस जिस समय आपका एक साल कंप्लीट होगा तो आपका एक हजार रुपए सैलरी बढ़ जाएगा बेसिक में, एक हजार बेसिक में और साठ परसेंट एक्स्ट्रा, मतलब टोटल आपकी सैलरी सोलह सौ रुपए बढ़ जाएगी। अगले तीन सालों तक यही आपका चलेगा। क्या चलेगा भाई कि आपका जितना भी बेसिक है उसमें एक हजार बेसिक ऐड हो जाएगा अगले तीन सालों तक, ठीक है। उसके बाद आपकी सैलरी जो बन जाएगी वो बन जाएगी बीस हजार नौ सौ। कैलकुलेट करके देख लो भाई, सत्रह नौ सौ में तीन साल तक एक एक हजार अगर बढ़ेगा तो आपका बीस हजार नौ सौ हो जाएगा, ठीक है। अब बीस हजार नौ सौ में आपका बारह सौ तीस रुपए बढ़ेगा उसके अगले तीन सालों तक। ये आपके बेसिक है, बेसिक में डीए ऐड होता है, एचआरए वगैरह जो भी चीजें होती है वो सब ऐड होने के बाद जो भी आपकी सैलरी बनेगी। उम्मीद करता हूं ये चीज समझ गए होंगे कि ये, ये कैसे निकालते हैं, पे स्केल क्या होता है, ठीक है। बहुत लोगों को इसमें डाउट रहता है कि सर पे स्केल समझ में नहीं आता, इतना सारा क्या लिखा हुआ है। तो ये ईयर लिखे होते हैं कि कितने साल तक आपको कितना इंक्रीमेंट मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, और इसके अलावा इंपॉर्टेंट बात यहां पर कर लेते हैं। तो यहां पर आप लोगों को छह मंथ का मिनिमम पीरियड दिया गया है प्रोबेशन का, उसके बाद आप परमानेंट हो जाओगे, ठीक है। तो प्रोबेशन पीरियड छह महीने का है। इसके अलावा और देख लेते हैं, तो इसके अलावा और क्या है, तो वेटिंग लिस्ट रहती है दोस्तों 50% ऑफ वैकेंसीज, यानी कि 5000 अगर वैकेंसीज हैं तो 2500 आपकी वेटिंग लिस्ट होगी। अब वेटिंग लिस्ट में भी काफी लोगों को डाउट होता है कि सर वेटिंग लिस्ट क्या होती है। तो दोस्तों वेटिंग लिस्ट का मतलब ये होता है, जो नए लोग हैं उनको बताना जरूरी है, इसलिए मैं बता रहा हूं, पुराने लोगों को तो पता ही होगा जो अभी अभी तैयारी चालू कर रहे हैं या करना चाहते हैं। तो दोस्तों वेटिंग लिस्ट का मतलब ये होता है कि 5000 तो वैकेंसी है, अप्रॉक्स की बात कर रहा हूं, 4915 है, तो 5000 अगर वैकेंसी है तो 5000 लोगों को सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। लेकिन 2500 लोगों को वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा, 2500 लोगों की वेटिंग लिस्ट भी निकलेगी। ऐसा क्यों करते हैं? इसका मतलब यह होता है कि जो 5000 लोग सिलेक्ट किए गए, हो सकता है कि उनका ऑफिसर का भी पेपर निकल जाए या वो ज्वाइन ना करे किसी कारण से, या फिर हो सकता है कि वो किसी और जॉब में चले जाएं या जॉब छोड़ दें अगले दो महीनों के बाद, ज्वाइन किए दो महीने बाद छोड़ दिए। तो ऐसे केस में क्या होता है, जो वैकेंसीज वैकेंट हो जाती हैं उन वैकेंसीज के लिए वो रिजर्व में रखा जाता है वेटिंग लिस्ट। तो उन वेटिंग लिस्ट वाले स्टूडेंट्स को फिर जॉब मिल जाती है, वो कुछ समय बाद होता है। जैसे मान लीजिए कि जो 5000 लोग सिलेक्ट हुए, इनकी ज्वाइनिंग अगर मान लेते हैं कि अप्रैल के महीने में हो रही है, तो दो से तीन महीने के बाद वेटिंग लिस्ट आ जाती है पहली, फिर एक दो महीने तीन महीने बाद फिर सेकंड वेटिंग लिस्ट। तो ये एक साल तक वेटिंग लिस्ट चलती रहती है, तीन चार वेटिंग लिस्ट निकालते हैं एसबीआई वाले। तो बहुत चांसेस होते हैं कि वेटिंग लिस्ट में भी अगर आप हैं तो आपका क्लियर हो जाए और आपकी जॉब लग जाए, ठीक है। तो ये उम्मीद करता हूं ये भी समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दोस्तों, आगे चलते हैं, यहां पर डेट वगैरह की भी बात कर लेते हैं। पहले तो काफी लोग डेट डेट कर रहे हैं, कौन सी डेट को है। तो दोस्तों यहां पर आप लोगों का टेंटेटिवली दिया हुआ है प्री एग्जाम का, the candidate should download their call letter and an account. तो एक छह ऑनवर्ड्स आपको टेंटेटिवली दिया हुआ है, एक छह।
जून, एक जून 2021 को ये टेंटेटिव डेट है दोस्तों, ये फिक्स नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद मेन एग्जाम की अगर हम बात करें कॉल लेटर की, तो वो 19 सात यानी कि 19 जुलाई के आसपास आपका मेंस का कॉल लेटर आएगा। तो यहां पर कोई ऐसा एग्जैक्ट डेट नहीं दिया हुआ है, आगे और देख लेते हैं अगर दिया होगा तो कहीं पर, ठीक है। तो फीस की बात करें दोस्तों तो यहां पर एक चीज थोड़ा सा, ये मैं क्या देख रहा हूं, ये फर्स्ट टाइम हुआ है क्या? काफी लोग नाराज होंगे, काफी लोग खुश भी होंगे। खैर हम तो टीचर हैं, हमको इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। मतलब नहीं, मतलब दोस्तों <laughs> ऐसा मत सोचिएगा कि मतलब नहीं, मतलब बहुत रहता है, ठीक है। लेकिन इस चीज को हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये एसबीआई ने फिक्स किया है। तो साढ़े सात सौ तो पता था, ये नील वाला मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूं, आप लोग भी फर्स्ट टाइम ही देख रहे हो क्या ये नील? आज तक नील मैंने नहीं देखा क्योंकि अपने पांच साल के करियर में मैं हमेशा यहां पर सौ रुपए या डेढ़ सौ रुपए देखता था, पर ये फर्स्ट टाइम आ, मैंने नील देखा है यहां पर। खैर कोई नहीं, एसबीआई ने कुछ सोच समझ के किया होगा, जो भी किया है इसके बारे में देखा जाएगा क्या कर सकते हैं। एक हम ये डाल सकते हैं कि भाई जनरल वालों की फीस कम होनी चाहिए थी, क्योंकि हर जनरल वाला साढ़े सात सौ अफोर्ड नहीं कर सकता। भाई मैं कर सकता हूं, ठीक है, हो सकता है आप कर सकते हो, पर जरूरी नहीं है कि तीसरा बंदा जो जनरल वाला है वो भी अफोर्ड कर पाए। तो फीस के मामले में थोड़ी सी यहां पर अच्छा नहीं है, मुझे अच्छा नहीं लगा ये चीज। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, आगे और क्या है यहां पर और देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं क्या। दोस्तों एक चीज मैं आप लोगों को और बोलना चाहूंगा, जितने भी स्टूडेंट हैं NOTIFICATION को पूरा शुरू से आखिरी तक एक बार तो जरूर पढ़ लीजिएगा अपने पूरे करियर में जब भी आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। अगर आप शुरुआत में अभी अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो मैं यही आप लोगों को सलाह दूंगा कि शुरू से आखिरी तक पूरा जितने भी पेज का, नौ पेज का ये है NOTIFICATION, एक बार जरूर पढ़ना, एक बार एसबीआई का, एक बार आईबीपीएस का, ठीक है। उसके बाद आपको बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं, फिर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें बस आप देख सकते हो। तो यहां पर कुछ सेंटर्स वगैरह दिए हैं, कहां कहां पर सेंटर होंगे एग्जाम के। इसके अलावा और क्या दिया हुआ है, और तो कुछ यहां पर इंपॉर्टेंट चीजें नहीं दी है लग रहा है दोस्तों। चलिए तो यहां पर और कुछ नहीं दिया गया है, तो हम शुरुआत में देख लेते हैं, शायद शुरुआत में हमने कुछ मिस कर दिया हो। डेट्स वगैरह के लिए यहां पर क्या दिया है देख लेते हैं। ये देखिए, online registration of application and payment of fees 27 अप्रैल यानी कि कल से ये शुरू हो जाएगा फॉर्म भरना, और 17 मई तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। क्या लिखा है भाई, 27 यानी कि कल से आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर सकते हैं और 17 मई तक आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज दिया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों यहां पर डेट्स के लिए कुछ भी नहीं दिया। ये देखिए, ये एक चीज लिखा है, pre examination will be conducted tentatively in the month of June 2021। मतलब टेंटेटिव डेट, डेट आप लोगों को जून की दी हुई है, तो आप ये मान के चलिए जून के महीने में कभी भी हो सकता है। अभी चल रहा है अप्रैल, खत्म ही हो गया समझ लेते हैं, मई सिर्फ एक महीना, सिर्फ एक महीना, पर हम मान लेते हैं कि दो महीना अगर जून में लास्ट लास्ट में होता है तो मान के चलते हैं कि भाई दो महीना आपके पास है। वैसे तो दो महीना भी बहुत ज़्यादा ही मैं बोल रहा हूँ, डेढ़ महीना आप मान के चलिए दोस्तों। इसलिए मैं शुरुआत से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को बोलता आ रहा हूँ दोस्तों पढ़ाई करते रहो। आज भी मैंने क्लास में ये चीज़ बोली थी, जो लोग क्लास में थे आप लोगों को याद होगा, आज ही मैंने दोपहर को बोला था पढ़ाई करते रहिए, ये मत सोचिए कि फॉर्म कब आएगा, क्योंकि फॉर्म जब आएगा टाइम नहीं मिलेगा। इतनी फास्ट प्रोसेस होती है एसबीआई की, मतलब इतना प्रोसेस उनका फास्ट रहता है कि वो एग्जाम फटाफट लेके खत्म कर देते हैं, पता भी नहीं चलता। कुछ लोग जो अभी यूट्यूब और इधर उधर से सब पूरा डिस्कनेक्टेड होंगे कुछ समय से, 10-15 दिनों से, उनको तो पता भी नहीं चलेगा कि NOTIFICATION आ गया है। जब तक उनको पता चलेगा मे बी शायद डेट ना निकल जाए, ठीक है। तो इसलिए शेयर कर दीजिएगा दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स को पता चल सके कि NOTIFICATION आ चुका है, ठीक है। चलिए, तो ये था दोस्तों इसका कुछ। अगर आप लोगों को डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं, इसमें कुछ भी डाउट अगर आप लोगों को है तो आप लोग पूछ सकते हैं। कोई भी बैंक के, बैंक से रिलेटेड भी अगर कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं दोस्तों। मैं ऑलरेडी बैंक में काम कर चुका हूं, मुझे थोड़ा बहुत आइडिया है, जैसे कि पे स्केल वगैरह के बारे में मैंने बताया, तो वो सब चीजें बैंक में काम कर चुका हूं, इसलिए मुझे उस सब का आइडिया है। तो अगर आप कुछ चाहें तो पूछ सकते हैं बैंक के बारे में। अरे बाप रे, इतने डाउट्स, अरे थोड़ा थोड़ा स्लो। क्वालिफिकेशन देखिए दोस्तों, एसबीआई में 60% वाला कोई क्राइटेरिया नहीं होता है, ठीक है। एसबीआई में 60% वाला कोई क्राइटेरिया नहीं होता है। फिर भी मैं NOTIFICATION को एक बार पूरा अच्छे से पढ़ूँगा, अगर इसमें ऐसा कुछ रहा, अगर रहा तो रात तक कमेंट में मैं पिन कर दूँगा। सैलरी कितनी रहेगी इसमें, देखिए मैंने बताया तो है सैलरी वाला पूरा 17,900 यानी कि 18,000 आप मान के चलो आपकी सैलरी है। 18,000 में आप 60% और ऐड कर लीजिए, मतलब लगभग आपकी जो सैलरी बनेगी वो बनेगी 30,000 के आसपास। अप्रॉक्स बता रहा हूं दोस्तों, क्योंकि डीए वगैरह अभी करंट पे कितना चल रहा है मुझे नहीं पता। जब मैं बैंक में था उस समय डीए 52-53% चलता, चलता था, आठ साढ़े आठ परसेंट हमको और अदर, अ, चीजें एचआरए और ये सब चीजें सब मिला के जो होता था तो वो 60-65% हो जाता था। तो उसी के हिसाब से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ 60-65। हालाँकि मैं जब बैंक में था वो 3 साल हो चुके हैं बात को, तो अभी चेंजेस हुए हैं, थोड़े बहुत ज्यादा भी हो सकता है, थोड़ा कम, कम तो नहीं होगा, ज्यादा ही होगा। तो आप मान के चलिए अप्रॉक्स आपकी जो सैलरी होगी 30 से लेकर 35,000 के बीच में होगी, इन हैंड सैलरी जो आपके हाथ में आएगी, जो आप घर लेकर जाओगे, जो आपके अकाउंट में आएगी। बाकी कुछ डिडक्शंस वगैरह भी होते हैं आप लोगों के, तो जो आपको मिलेगी सैलरी वो रहेगी कुछ 30 से 35,000 के बीच में। पीओ की जो सैलरी होती है प्रोबेशनरी ऑफिसर की, वो सैलरी होती है, अ, 52,000 से 56,000 के बीच में। डिपेंड करता है आप कौन से एरिया पे हो, एरिया वाइज भी डिपेंड करता है। अगर आप मुंबई में हो तो डेफिनेटली आपकी सैलरी ज्यादा होगी। अगर आप किसी एक छोटी सिटी में हो, जैसे मैं यहाँ रायपुर में हूँ तो रायपुर सिटी में अगर आप हो, ठीक है, छत्तीसगढ़ में, तो ऐसे में आपकी सैलरी थोड़ी कम होगी। तो ये वेरी करता है दोस्तों आप कौन सी जगह पे हो, दिल्ली मुंबई बड़ी सिटीज में हो तो आपकी सैलरी ज्यादा होगी, छोटी सिटी में हो तो थोड़ी सैलरी आपकी कम होगी, क्योंकि खर्चे वैसे होते हैं वहाँ के।
लैंग्वेज टेस्ट होता है क्या? बिल्कुल दोस्तों, एक एलपीटी टेस्ट होता है। ध्यान से सुन लीजिएगा जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आप लोग किसी दूसरे स्टेट से फिल करना चाहते हैं तो सबसे पहला दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, ये गलती बहुत सारे स्टूडेंट्स पिछले साल कर चुके हैं। सबसे पहली चीज तो दोस्तों आप ये समझ लीजिए कि इन केस जैसे लास्ट ईयर हुआ था लॉकडाउन की वजह से, मेरे साथ खुद हुआ था, मैं हर साल पेपर देता हूं और सिर्फ और सिर्फ एनालिसिस के लिए देता हूं, मैं ऐसा सीट किसी की खाने के लिए या जॉब लेने के लिए नहीं देता, मैं सिर्फ आप लोगों को किस लेवल के क्वेश्चंस आए थे ये बताने के लिए पेपर देता हूं हर साल। पिछले साल भी मैंने एसबीआई क्लर्क का फॉर्म फिल किया था, आ, मेरे कुछ 78 मार्क्स आए थे, 75 78 मार्क्स आए थे और मेरा पेपर क्लियर था। बट मेरे साथ गलती ये हुई कि मैंने उसका मेंस जो था वो झारखंड में फिल किया था ताकि मैं झारखंड जाकर स्टूडेंट्स से मिल पाऊँ। मैं हर बार कहीं ना कहीं जाकर स्टूडेंट से मिलता हूँ, उनके डाउट्स क्लियर करता हूँ, लेकिन पिछली बार ये हो गया कि लॉकडाउन लग गया और मैं जा नहीं पाया, कोविड फैला हुआ था, मैं जा नहीं पाया। तो ये मैं एग्जांपल आप लोगों को इसीलिए दे रहा हूं दोस्तों क्योंकि अगर आप भी किसी दूसरे स्टेट से फिल कर रहे हैं ये सोचकर कि भाई वहां VACANCY ज्यादा है, तो थोड़ा एक बार दिमाग में ये सोच लीजिएगा कि अगर कोविड बहुत ज्यादा फैला हो, भगवान ना करे वैसा हो, बट केसेस बहुत ज्यादा आ रहे हैं, तो आपके घर वाले आपको नहीं जाने देंगे क्योंकि उनके मन में डर रहेगा, आपके मन में डर रहेगा। मे भी हो सकता है कि ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज अच्छी ना हो तो आप कैसे जाओगे। तो ये सब चीजों को दिमाग में रखते हुए दोस्तों अगर आप दूसरा स्टेट फिल करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल तभी फिल करिए जब आपके पास ऑप्शन ही ना हो। जैसे कुछ स्टेट्स हैं जिसमें VACANCY बहुत ही कम है, 2 4 8 10 15, ऐसे केस में दोस्तों आप एक रिस्क ले सकते हो क्योंकि 15 VACANCY में फॉर्म फिल करना भी एक रिस्क के बराबर ही होता है। तो वैसे केस में आप रिस्क ले सकते हो। लेकिन अगर आपके स्टेट में 50-100 वैकेंसीज हैं तो 50-100 वैकेंसीज होती हैं दोस्तों, अच्छी वैकेंसीज होती हैं, ठीक है। 100 VACANCY एक स्टेट के हिसाब से अच्छी VACANCY होती है अगर छोटा स्टेट है। जैसे मैं छत्तीसगढ़ की बात करूं, 120 VACANCY है यहां पर। मेरे हिसाब से भाई मैंने जब पेपर क्लियर किया था तो 118 वैकेंसीज थी उस समय ऑफिसर पोस्ट पे। तो ये क्लरिकल पोस्ट के लिए 120 VACANCY मेरे हिसाब से सही है, कम नहीं है। मतलब मैं ये भी नहीं बोलूंगा कि बहुत ज्यादा है, मैं ये भी नहीं बोलूंगा कि बहुत कम है, ठीक है, आप पेपर दे सकते हैं, आराम से आप सिलेक्शन ले सकते हैं। तो बिल्कुल भी दूसरे स्टेट में भरने से पहले ये चीज को सोच लीजिएगा। दूसरी बात दोस्तों, अगर आप मान लीजिए कोई एक हिंदी स्टेट वाले से हैं, लेकिन अगर आपने देखा कि भाई तमिलनाडु की VACANCY ज्यादा, चलो वहां भर देते हैं, तो भाई आपको फिर वहां जाकर प्रॉब्लम ये आएगी कि आपको लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट देना होता है कि आपको वहां की लैंग्वेज आती है या नहीं, क्या आप बोल पाते हो, क्या आप समझ पाते हो, क्या आप लिख पाते हो। लिखना तो खैर उतना जरूरी नहीं होता, लेकिन बोलना और समझना ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है क्योंकि एक क्लरिकल का काम होता है कस्टमर डीलिंग, ठीक है। एक क्लर्क, क्लर्क का जो काम होता है वो होता है कस्टमर डीलिंग। तो कस्टमर जब आप डील करते हो तो वहां के कुछ लोकल जो कस्टमर होंगे जिनको आ, उसी उसी एरिया की, उस रीजन की जो लैंग्वेज होगी वहाँ की, वो आती है, तब आप उनके साथ कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे, जिस वजह से क्लरिकल पोस्ट में एलपीटी रखा जाता है, जिसको हम बोलते हैं लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट। तो ये चीज अपने दिमाग में जरूर रखिएगा दोस्तों, दूसरे स्टेट से फॉर्म फिल करने से बेहतर यही होता है अपने स्टेट में फॉर्म फिल करें और अच्छे से घर पर सुरक्षित रहते हुए तैयारी करें बिना किसी टेंशन के। और फॉर्म जब भी मतलब एग्जाम होगा, टेंटेटिव डेट्स हैं, तो जब भी एग्जाम होगा आप फॉर्म मतलब पेपर देने जा सकते हैं, ठीक है। एक महीने में ये पेपर निकल सकता है। देखिए मेहरा जी, आ, सबसे देखो जेन्युइन एडवाइस दूंगा, एक महीने में पेपर उसका नहीं निकल सकता जिसके कंसेप्ट क्लियर नहीं है, क्योंकि कंसेप्ट वगैरह क्लियर करके आपको प्रैक्टिस काफी अच्छी करनी पड़ती है, कंपटीशन बहुत ज्यादा है। तो यहां पर मैं ये बोल सकता हूं दोस्तों, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है, बेसिक बहुत अच्छे से क्लियर है, तो एक डेढ़ महीने में Prelims आराम से निकल जाएगा। मेंस की तैयारी आज से स्टार्ट कर देना, आज से, ठीक है, आज से ही स्टार्ट कर दीजिएगा मेंस की तैयारी, क्योंकि मेंस ही ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। चलिए, तो इसी के साथ दोस्तों सेशन तो खत्म होता है। मेरा कोर्स आ रहा है 10 तारीख को, आज ही मैंने बताया था, तो उसके बारे में मैं डिटेल्स बता देता हूं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो दोस्तों आप Subscription लेकर अपनी तैयारी कर सकते हैं मेरे साथ। तो यहां पर मैं डिटेल्स आप लोगों को बता देता हूं कि कोर्स कब से स्टार्ट हो रहा है, फीस वगैरह क्या है, जो भी चीजें उसके बारे में बता रहा हूं। जिनको जाना है, जो इंटरेस्टेड नहीं है जा सकते हैं दोस्तों, ऐसा मेरा कोई इरादा नहीं है कि भाई सबको बैठाकर प्रमोशन करना है, जो इंटरेस्टेड है मैं सिर्फ उन्हीं को बताऊंगा। तो जिनको जाना है वो जा सकते हैं। आप सभी के लिए सेशन खत्म हो चुका है, अगर आपने शुरुआत से नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिएगा, काफी चीजें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक क्रैश कोर्स आ रहा है जो बहुत जल्दी चीजों को सीखना चाहते हैं, मतलब वो ये चाहते हैं कि भाई बस हम फटाफट सीख जाएं, पांच छह क्लास देखें और हम पूरा रीजनिंग सीख जाएं और उसके बाद फिर हम अपनी प्रैक्टिस भी चालू कर दें, मेंस की भी तैयारी चालू कर दें। तो दोस्तों इसके लिए एक कोर्स है क्रैश कोर्स, ठीक है। क्रैश कोर्स मैं लेकर आ रहा हूं, परसों से चालू हो रहा है, रात को साढ़े आठ बजे क्लास होगी। तो ये छह क्लास होगी, सिर्फ छह क्लास में पूरा रीजनिंग के मिसलेनियस पूरे जितने टॉपिक है सब मैं कवर कर दूंगा, और मेरी गारंटी है छह क्लास जिसने देख ली उसका रीजनिंग कवर हो जाएगा पूरा, Prelims का, प्री का, मेंस का नहीं, ठीक है। तो साढ़े आठ बजे से दस बजे तक ये क्लास हुआ करेगी। कौन कौन से दिन होगी, छह क्लासेस हैं, ठीक है। तो ये छह क्लास होगी आपकी उनतीस तारीख, तीस तारीख, तीन, चार, पांच, छह, ठीक है। तो ये छह दिन में आपका बेसिक क्लियर करूंगा मैं। बेसिक ध्यान सुनिएगा कि जितने भी मिसलेनियस के क्वेश्चंस आते हैं, 35 नंबर का रीजनिंग होता है, उस 35 में आपके 15 नंबर के मिसलेनियस आते हैं, ठीक है। तो ये 15 नंबर हम इस छह क्लास में कवर कर लेंगे पूरा का पूरा। इसके बाद दोस्तों आप लोगों का एक नया कोर्स जो है कंप्लीट कोर्स, ठीक है, एक कंप्लीट कोर्स आ रहा है 10 मई से। तो अब यहां पर दोस्तों अलग-अलग से कोर्सेस लेने की जरूरत नहीं होती, एक कंप्लीट पूरा आपका Subscription होता है। तो 10 मई से जो कोर्स स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, ये कंप्लीट कोर्स है 60 डेज का। 60 डेज मतलब 60 क्लासेस है ये, सिक्सटी क्लासेस होंगी कंप्लीट पूरी रीजनिंग की, ठीक है। ये दस मई से स्टार्ट होगा, टाइमिंग इसकी होगी सुबह दस बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों इसमें हम पूरा Prelims और मेंस दोनों चीजें कवर करेंगे। अब यहां पर दोस्तों एक चीज मैं आप लोगों को और बता दूं, एक चीज और बता दूं कि अगर आप Subscription Unacademy का लेते हैं तो आप लोगों को ऑल सब्जेक्ट मिल जाते हैं पूरे के पूरे, इंग्लिश, जीके, मैथ्स और रीजनिंग, ठीक है। ये चारों के चारों सब्जेक्ट आप लोगों को मिल जाएंगे। एक बार Subscription आपको लेना होता है, पूरा एक साल का आप चाहें तो ले सकते हैं, छह महीने का चाहें तो ले सकते हैं। रिकमेंड मैं एक साल का करूंगा दोस्तों, क्योंकि जैसा ये कोर्स अभी मैंने बताया ऐसे ही हर एग्जाम के कोर्सेस आते हैं, तो आप हर एग्जाम की तैयारी एक बार पे करके कर सकते हैं। वन ईयर की जो फीस है वो है सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, जिसमें डिस्काउंट अगर आप लेना चाहते हैं तो डिस्काउंट टेन परसेंट का लेने के लिए ये कोड है बी सी वन जीरो, ठीक है। तो ये कोड आप अप्लाई कर देंगे बी सी वन जीरो या फिर ए एल वन जीरो, तो इससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक साल की फीस है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप बिगिनर हैं, आप चाहते हैं कि आपको बैंक का एग्जाम निकालना ही है, चाहे एक साल लगे चाहे डेढ़ साल लगे, तो आप दो साल का Subscription ले सकते हैं दोस्तों। इसकी फीस है सात हजार आठ सौ। प्राइस में बहुत ज्यादा फर्क नहीं है, लेकिन एक साल एक्स्ट्रा मिल जाता है। छह हजार पांच सौ में दोस्तों इसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा दस परसेंट का। और ये कोड इस्तेमाल करने से दोस्तों आपको complete English, GK, maths, reasoning चारों सब्जेक्ट के सारे कोर्सेस मिल जाते हैं, चाहे वो किसी भी टीचर के हों। जो भी टीचर्स unacademy पर पढ़ा रहे हैं, आप किसी भी टीचर की क्लासेस देख सकते हैं, अनलिमिटेड। अब लेना कैसे कोर्स दोस्तों, मैं वो भी बता देता हूं, काफी सारे स्टूडेंट्स का सवाल। अच्छा, मैं एक व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूं दोस्तों, अगर आप लोगों को डाउट है किसी भी चीज के बारे में तो आप एक व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूं मैं, सिर्फ व्हाट्सएप करिएगा दोस्तों इसमें, ठीक है। इसमें कॉल मत करिएगा क्योंकि इस पर मैं रिप्लाई नहीं करता, मेरी टीम रिप्लाई करेगी। unacademy प्लस के Subscription से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप eight two six zero two five one eight five nine, तो ये नंबर पे आप व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं कोई भी अगर आपको डाउट है Subscription से रिलेटेड, ठीक है। तो Subscription लेने स्क्रीनशॉट ले लीजिए या नोट कर लीजिए अगर आप चाहें तो। अब देखिए दोस्तों, अगर आप unacademy प्लस का Subscription लेना चाहते हैं तो unacademy की वेबसाइट पर आपको सबसे पहले जाना है, इस पर लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद कोड जो मैंने बताया था बी सी वन जीरो, उसको आप अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। इसमें लॉगिन वगैरह अकाउंट क्रिएट करके कर लीजिएगा। इसमें फ्री क्लासेस भी हैं, जो नहीं लेना चाहते पेड कोर्सेज वो फ्री क्लासेस भी देख सकते हैं। डेली फ्री क्लास होती रहती है बारह बजे मेरी। बैंक एग्जाम सिलेक्ट कर लीजिए दोस्तों और गेट Subscription पर क्लिक कर दीजिएगा। Make sure bank exam selected है, फिर गेट Subscription पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद आप इसमें से कोई सा भी ले सकते हैं। 24 मंथ का अगर आप देखें तो 7800 इसकी फीस है। 12 मंथ का अगर आप देखें तो 6500 इसकी फीस है। 6 मंथ का अगर आप देखें तो 5200 इसकी फीस है। दोस्तों एक चीज मैं आप लोगों को और बता रहा हूं, अगर आप इसको कल Subscription को लेते हैं, अगर आप इसको कल लेते हैं, कल, आज नहीं, कल अगर लेते हैं तो Subscription में आप लोगों को ऑफर भी मिल जाएगा। एक साल में दो महीना और दो साल में चार महीने एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। ठीक है, तो यहां पर आप कोड अप्लाई कर देंगे B C one zero, B C one zero, इसको अप्लाई कर दीजिए तो इससे आपका जो प्राइस है वो कम हो जाएगा। सात हजार बीस रुपए आपका प्राइस हो गया। ठीक है, तो यहां से आप Subscription ले सकते हैं। अब दोस्तों कोर्सेस आप लोगों को कौन-कौन से मिलते हैं तो वो भी मैं दिखा देता हूं। सर्च के बटन पर जाकर दोस्तों आप नाम सर्च करेंगे Ankush Lamba, तो आप लोगों को मेरी प्रोफाइल दिख जाएगी यहां पर। ठीक है, इसको फॉलो जरूर कर लीजिएगा। ऑलरेडी थ्री एटी सेवन के thousand, three eighty seven thousand students follow कर रहे हैं। ठीक है, तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। ओपन करेंगे तो आप लोगों को मेरी प्रोफाइल दिख जाएगी। इस प्रोफाइल में ये जो कोर्सेज दिख रहे हैं दोस्तों जिस पर लॉक लगा हुआ है ये पेड है, इसमें आप सी ऑल कर दो तो अगर आप Subscription लेंगे तो आप ये सारी क्लासेस देख सकते हैं। ठीक है, ये कोर्सेस हैं पूरे, ये एक कोर्स के अंदर छह क्लासेस हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया ये परसों से चालू होने वाला है। इसमें बीस क्लासेस हैं, इसमें थर्टी एट क्लासेस हैं। इसमें अगर हम देखें तो इसमें टोटल थर्टीन क्लासेस हैं, इसमें सेवन क्लासेस, इसमें एट क्लासेस, उसमें सेवन क्लासेस। ऐसे दोस्तों बहुत सारे कोर्सेस हैं जिसमें बहुत बहुत सारे क्लासेस हैं। आप पूरे के पूरे क्लासेस देख सकते हो, जैसे कि ये सोलह class, twenty four classes, sixteen classes, eighteen classes, ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे कोर्सेस हैं। अब ये वाला कोर्स दोस्तों जरूर देख लीजिएगा जिनको मेंस की तैयारी करनी है। 58 लेसन्स हैं इसमें, मतलब 58 क्लास मैंने ली हुई है डेढ़ घंटे की। इस कोर्स में पूरा मैंने मेंस कवर किया हुआ है, तो आप इसको देख सकते हैं। साथ ही साथ जो अभी आ रहा है 60 क्लास का उसको आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी डिटेल्स थी दोस्तों। कोर्स चालू होने वाला है, अगर आप चाहें तो Subscription ले सकते हैं। कोड है B C one zero, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends, have a nice day, all the best. और अभी मेरी क्लास होने वाली है नेक्स्ट, तो Telegram channel banking chronicle search करके ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम बैंकिंग क्रॉनिकल ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहां पर।